दोस्तों, मैं Rupesh Singh unique classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी लोगों के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस री एग्जाम में जीके और जीएस की शानदार क्लास लेके आया हूं। बस आपको देखिए फ्रेंड्स, शुरू से लेके अंत तक बने रहना है। देखिए फ्रेंड्स, मैं जितने भी क्वेश्चन ले आता हूं सारे ही क्वेश्चन प्रीवियस ईयर हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश पुलिस के हों, चाहे आपके यूपीएसआई के क्वेश्चन हों, इस बात का ध्यान देना, और चाहे यूपी ऑपरेटर के हों। तो देखिए फ्रेंड्स, हर एक क्वेश्चन अपने आप में महत्वपूर्ण है, इस बात का ध्यान देना। तो एक बार देखिए फ्रेंड्स, आप लोग भी क्वेश्चन को खुद से बनाने का प्रयास किया करिए। अगर नहीं आता है तब चीज़ों को जो है आप लोगों को जो है आंसर को बताते हुए मिलाते हुए चलना है। जैसा कि देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों के स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन जो है दिख रहा है। क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड, कौन सा बैंक जो है भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है? बैंक ऑफ इंडिया है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, इलाहाबाद बैंक है या इको बैंक है? तो देखिए फ्रेंड्स, कौन सा बैंक है आप सभी लोगों का? इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स इलाहाबाद बैंक है, जो कि सबसे पुराना और सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है, इस बात का ध्यान देना। यानी इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा सी ऑप्शन होगा। क्लियर है? चलिए फ्रेंड्स, बातें समझ गए होंगे, हम आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन बहुत ध्यान समझेंगे कि यहाँ पे आप सभी लोगों से क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स, गरीबी रेखा से नीचे के लोगों का अनुपात किसके द्वारा अनुमानित किया जाता है? गरीबी सूचकांक, लोगों की संख्या के अनुपात, या जो है विसमूहन सूचक, या गरीबी रेखा से नीचे। तो देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है गरीबी रेखा से नीचे के लोगों का जो अनुपात है वो किसके द्वारा अनुमानित किया जाता है? वो लोगों की संख्या के अनुमान के अनुपात द्वारा अनुमानित किया जाता है, इस बात का ध्यान रखना। यानी बी ऑप्शन ही क्या होगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए आप समझ गए होंगे, हम आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन बहुत ध्यान समझिएगा कि आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अब देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक वित्तीय वर्ष के लिए भारत सरकार की अनुमानित प्राप्तियों एवं व्यय का वार्षिक वित्तीय विवरण क्या कहलाता है? वित्त विधेयक, अनुदान, बजट या धन विधेयक। तो देखिए फ्रेंड्स, क्या कहलाता है ये आप सभी लोगों को बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आप सभी लोग क्या बताएंगे? बजट हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? चलिए बात समझ गए होंगे, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या कह रहा है, देखिए फ्रेंड्स, अपने मन में आंसर को एक बार आप लोग भी सोचा करिए, उसके बाद मेरे से आपको मिलाते चलना है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, बेरोजगारी के एक प्रकार को क्या कहते हैं जिसमें कई लोगों के जिसमें कई लोगों के कार्यरत होने पर भी उत्पादकता कम होती है? अल्प रोजगार, प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी या संरचनात्मक बेरोजगारी या प्रच्छन्न बेरोजगारी। तो इसको क्या कहते हैं फ्रेंड्स, प्रच्छन्न बेरोजगारी कहते हैं, यानी डी ऑप्शन ही क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो I hope कि फ्रेंड्स बातें समझ गए होंगे। देख रहे हैं फ्रेंड्स, हर एक क्वेश्चन अपने आप में बड़ा ही महत्वपूर्ण है, इस बात का ध्यान देना। और फ्रेंड्स आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा है तो जरूर आप लोग वीडियो को लाइक किया करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा फ्रेंड्स, पूर्ण रूप से जीएसटी की सिफारिश किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए फ्रेंड, जीएसटी की सिफारिश किसके द्वारा की गई थी, ये भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजा चिलैया समिति के द्वारा, विजय केलकर टास्क फोर्स के द्वारा, या जीएसटी परिषद के द्वारा, या स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा। तो किसके द्वारा जो है फ्रेंड सिफारिश किया गया था, इसका आंसर क्या होगा आप लोग अपने मन में सोचेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा friends Vijay Kelkar task force के द्वारा हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आई होप कि फ्रेंड्स आप सभी लोग यहाँ पे बातें समझ गए होंगे। हम आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन बहुत ध्यान से समझेंगे कि आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन कह रहा है कौन सा भारत का सबसे पुराना तेल पेट्रोलियम उत्पादक राज्य है? कौन सा है सबसे पुराना? ओडिशा है, झारखंड है, असम या है मध्य प्रदेश है। देखिए फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना, कई बार EXAM में पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड, कहाँ पे है? असम के डिगबोई में। आप लोगों को पता है कि कौन सा भारत का सबसे पुराना तेल पेट्रोलियम उत्पादक राज्य है, तो फ्रेंड्स वो कौन सा है? असम है। असम है, यानी सी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1930 में, 1935 में, 1940 में या 1955 में? तो फ्रेंड्स भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना जो है किस वर्ष हुआ था? तो ये फ्रेंड्स 1935 में हुआ था, यानी बी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये भी कई बार EXAM में आप लोगों के पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय कहाँ है? ये भी कई बार EXAM में पूछा गया, चेन्नई में है, दिल्ली में है या मुंबई में है या बेंगलोर में है। तो देखिए फ्रेंड्स कहाँ पे है ये? मुंबई में है, इस बात का ध्यान देना, यानी आपका सी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन बहुत ध्यान से समझेंगे कि आप लोगों से क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है, देश में मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित करता है कौन करता है फ्रेंड्स? भारतीय reserve bank, state bank of India, व्यापारिक बैंक या राष्ट्रीय आवास बैंक। देश में मुद्रा की आपूर्ति को कौन सा बैंक नियंत्रित करता है फ्रेंड्स? भारतीय रिजर्व बैंक करता है, यानी ए ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? तो चलिए फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन बड़ा ही महत्वपूर्ण था, इस बात का ध्यान देना। जैसा कि हमने कहा था फ्रेंड्स हर एक क्वेश्चन आप में अपने आप में बड़ा ही महत्वपूर्ण है और आप लोगों को यहाँ भी लग भी रहा होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स एगमार्क क्या है? अंडा उत्पादन हेतु एक सहकारी संस्था है या कृषि उत्पादों में मंडी मंडीकरण हेतु कृषकों की संख्या है, या खाद्य वस्तुओं के लिए गुणवत्ता आश्वासन मुहर है, या उपभोक्ता वस्तुओं के लिए गुणवत्ता आश्वासन मुहर है। तो क्या है एगमार्क? देखिए फ्रेंड्स क्या है ये, खाद्य वस्तुओं के लिए गुणवत्ता आश्वासन मुहर है, इस बात का ध्यान देना। यानी सी ऑप्शन ही क्या होगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स? सी ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग एक बार सेशन को लाइक भी करते करते चलिए और शेयर भी जबरदस्त तरीके से अपने दोस्तों के साथ किया करिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, पचास रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? देखिए फ्रेंड्स, कई बार इस टाइप क्वेश्चन आता है, गवर्नर गवर्नर रिजर्व बैंक या प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति या वित्त मंत्री। तो देखिए फ्रेंड्स, पचास रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो ये गवर्नर जो है रिजर्व बैंक का जो होता है उसी का हस्ताक्षर होता है। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है फ्रेंड्स, एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है, इसका आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन कई बार EXAM में पूछा गया है। तो किसका होता है आप लोगों को बताना है। चलिए ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान देना। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कि आपसे कह रहा है एफडीआई का विस्तारित रूप क्या है, यानी एफडीआई का आप सभी लोगों से फुल फॉर्म पूछा गया है। Fast developing India, farmer diplomat diplomat image, foreign direct investment या फॉरेन डेलिमेंट आइडियोलॉजी। तो क्या होगा फ्रेंड्स, इसका आंसर बताना है, एफडीआई का विस्तारित रूप क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, इस बात का ध्यान देना। क्लियर है, क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, फॉरेन, देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं, इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, फॉरेन डायरेक्ट, क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यही हो जाएगा, इस बात का ध्यान देना। क्लियर है, तो ये बात आपको ध्यान देना है। ये किसका फुल फॉर्म है फ्रेंड्स, एफडीआई का फुल फॉर्म है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? बंबई में है, दिल्ली में है, कलकत्ता में है या बेंगलोर में है? तो फ्रेंड्स भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है ये आप सभी लोगों को बताना है। तो इसका मुख्यालय कहाँ फ्रेंड्स, बंबई में है, इस बात का ध्यान देना। यानी ए ऑप्शन ही क्या होगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, जीडीपी का पूर्ण रूप क्या है? किसका फुल फॉर्म पूछा है फ्रेंड्स, जीडीपी का। जीडीपी का पूर्ण रूप क्या है? Gross domestic progress, general domestic production, gross domestic promotion या ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, डी वाला ऑप्शन हो जाएगा, ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यानी आप लोगों को पता है सकल घरेलू उत्पाद जिसे कहते हैं, यानी ये कई बार EXAM में पूछा गया है फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान देना। जीडीपी का full form gross domestic product, अच्छे से रटे रहिएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, अमर्त्य कुमार सेन को नोबेल पुरस्कार उनके निम्न में से किस एक के योगदान के अभिज्ञान में दिया गया था? श्रम अर्थशास्त्र, विपणन अर्थशास्त्र, मौद्रिक अर्थशास्त्र या कल्याणकारी अर्थशास्त्र। तो किसके लिए दिया गया था फ्रेंड्स अमर्त्य कुमार सेन को नोबेल पुरस्कार? उनके कह निम्न में से किस एक योगदान के अभिज्ञान में दिया गया था, ये आप लोगों को बताना है। तो किसके लिए दिया गया था फ्रेंड्स? ये कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए दिया गया था, इस बात का ध्यान देना। यानी इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन। कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? डी ऑप्शन हो जाएगा। इसको एक बार देखिए फ्रेंड्स, आप लोग चेक भी कर लीजिएगा, डी ही ऑप्शन क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन ध्यान समझेंगे कि आप सभी लोगों से क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, इको मार्क किसकी उत्पाद पर दिए गए इस प्रमाणन का चिन्ह होता है कि होता है कि यह एक क्या है, उत्पाद है, अच्छी किस्म का है, किफायती कीमत वाला है, या कह रहा फ्रेंड्स पर्यावरण की दृष्टि से अनुकूल है, या आपसे कह रहा नष्ट होने वाला नहीं है। तो इको मार्क किसी उत्पाद पर दिए गए इस प्रमाण प्रमाणन का चिन्ह होता है कि यह एक उत्पाद है। तो कैसा उत्पाद है फ्रेंड्स? पर्यावरण की दृष्टि से क्या है, ये अनुकूल है। यानी इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका सी ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन बहुत ध्यान से समझेंगे कि आप सभी लोगों से क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, बियर तथा बुल शब्दों का प्रयोग किस क्षेत्र में होता है? चिड़ियाघर में, कृषि में, शेयर बाजार में या पशुपालन में? तो बियर तथा बुल शब्दों का प्रयोग किस क्षेत्र में होता है फ्रेंड्स? ये शेयर मार्केट में होता है फ्रेंड्स। सी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन ध्यान से समझेंगे कि आप सभी लोगों से क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? ये भी क्वेश्चन अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, 1950 में, 1951 में, उन्नीस सौ बावन में या उन्नीस सौ तिरपन में भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना फ्रेंड्स किस वर्ष प्रारंभ हुआ था, ये आप सभी लोगों को बताना है। तो किस वर्ष प्रारंभ हुआ था फ्रेंड्स? उन्नीस सौ इक्यावन में, यानी बी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? बी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, इस बात का ध्यान देना। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स, उन्नीस सौ उनहत्तर में कितनी बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? यह भी क्वेश्चन बड़ा ही महत्वपूर्ण है। पंद्रह का, सोलह का, चौदह का या बीस का। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में कितनी बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था फ्रेंड्स? चौदह बैंकों का हुआ था, यानी सी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो I hope कि फ्रेंड्स आप लोग बातें यहाँ पे समझ गए होंगे। हम आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स, पुरानी मुद्रा को समाप्त कर उसके स्थान पर नई मुद्रा जारी करने की कार्यवाही क्या कहलाती है? विमुद्रीकरण, अवमूल्यन, मुद्रा संकुचन या अधिमूल्यन। तो फ्रेंड्स जैसे पुरानी मुद्रा को समाप्त करके नई मुद्रा लाई जाती है उसको क्या कहते हैं? विमुद्रीकरण कहा जाता है, यानी ए ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? ए ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति। देखिए फ्रेंड्स कई बार EXAM में पूछा गया है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, यानी सी ऑप्शन। देखिए फ्रेंड्स अब ये नीति आयोग हो चुका है, इस बात का ध्यान देना। तो आप सभी लोगों से नीति आयोग भी कह सकता है, लेकिन फिलहाल यहाँ पे ये भी क्वेश्चन पूछेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, इस बात का ध्यान देना। हो सकता है कि नीति आयोग भी आपसे कहे। तो नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, एक अच्छी तरह से सड़े पौधे और पशु अवशेष कौन सी खाद का एक प्रकार है? खेतों की खाद, कंपोस्ट, जैव खाद या हरी खाद। देखिए फ्रेंड्स जो सड़ाई हुई, जो सड़े हुए पौधे या पशु के अवशेष से खाद बनता है उसको हम क्या बोलते हैं? कंपोस्ट बोला जाता है। क्या बोलते हैं? कंपोस्ट, यानी बी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या कह रहा है। एम एस स्वामीनाथन को किसके जनक के रूप में जाना जाता है? हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, लाल क्रांति, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स एम एस स्वामीनाथन को किसके जनक के रूप में जानते हैं आप लोग? हरित क्रांति के इन्हें जनक कहा जाता है, यानी ए ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। श्वेत क्रांति की बात करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स कौन है? वर्गीज कुरियन है इसके जनक। कौन है? वर्गीज कुरियन है, इस बात का ध्यान देना। क्लियर है, ये भी कई बार EXAM में पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन बहुत ध्यान से समझेंगे कि आप सभी लोगों से क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, नाबार्ड द्वारा प्रदान की जाने वाली कृषि ऋण की अधिकतम अवधि क्या कहलाती है? पंद्रह वर्ष, बीस, दस वर्ष, बीस वर्ष या असीमित। तो नाबार्ड द्वारा प्रदान की जाने वाली कृषि ऋण की अधिकतम अवधि क्या होनी चाहिए? तो कितनी अवधि होती है फ्रेंड्स? ये पंद्रह वर्ष होता है, इस बात का ध्यान देना, यानी ए ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए फ्रेंड्स आज के सफर का आखिरी क्वेश्चन, और आखिरी क्वेश्चन आप सभी लोगों से क्या कह रहा है। अगला आखिरी क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स, खाद्य तेल किसमें निकाला जाता है? भांग में, कपास में, राई में, रतन जोत में। देखिए फ्रेंड्स जो खा, जो खाद्य तेल होता है यानी जो हम लोग खाते हैं वो किससे निकाला जाता है फ्रेंड्स? राई से, यानी सरसों से निकाला जाता है, यानी सी ऑप्शन क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का सेशन यहीं तक था। सेशन कैसा लगा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। जो बच्चे नए हैं चैनल से जरूर जुड़े फ्रेंड्स, बहुत ही मजा आने वाला है। मैं आप सभी लोगों को देखिए फ्रेंड्स बता दूं कि कल संडे को जो है आप लोगों की लाइव क्लास दस बजे चलेगी।
दस बजे चलेगी ज़बरदस्त बेहतरीन तरीके से। फ्रेंड्स, जितने भी बच्चे यूपी पी एग्ज़ाम देने वाले हैं या rpfconstableg देने वाले हैं या आरपीएफ एसआई देने वाले हैं, इस बात का ध्यान देना, सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़बरदस्त तरीके से कराऊंगा। तो चलिए फ्रेंड, ज़बरदस्त तरीके से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, आप जीवन में अवश्य सफल होंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best.